Hello guys, welcome to ixamBee, this is Himani. So guys, IBPS AFO का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। आई होप आप लोग की प्रिपरेशन जो है बहुत अच्छी चल रही होगी। तो उसी को बूस्टअप करने के लिए आज हम डिस्कशन एक वीडियो लेकर आए हैं आपके लिए, जिसमें हम स्पेसिफिकली soil science को टारगेट करेंगे। देखेंगे लास्ट थ्री ईयर का ट्रेंड किस तरह से रहा है, कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिनको आपने स्पेसिफिकली फोकस करना है, उनको आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो, पहले हम देख लेते हैं एनालिसिस, ठीक है। तो लास्ट थ्री इयर्स में किस तरह से जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस पूछे गए थे soil science से। 2020 की बात करेंगे तो यहाँ पर रॉक से क्वेश्चन था, सेडिमेंट्री रॉक से क्वेश्चन पूछा गया था। डेफिशिएंसी डिसऑर्डर, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी एग्जाम देते हैं तो उसमें डेफिशिएंसी डिसऑर्डर का कंफर्म क्वेश्चन होता है। Soil property, water holding capacity से क्वेश्चन पूछा गया था, सॉइल मॉइस्चर से और प्रॉब्लमेटिक सॉइल से आपसे यहाँ पर 2020 देखेंगे आप तो यहाँ पर इससे क्वेश्चन पूछा गया था। 2021 की बात करेंगे तो यहाँ पर एक्यूओची डिजीज से क्वेश्चन आया था, इंडिकेटर प्लांट से क्वेश्चन था, बोरॉन डेफिशिएंसी का जो इंडिकेटर प्लांट होता है उससे क्वेश्चन आया था। Problematic soil specifically sodic soil से आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। रॉक फॉस्फेट से क्वेश्चन था, सॉइल कंजर्वेशन से क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, erosion and conservation and role of nutrient, तो नाइट्रोजन के रोल पे आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था। 2022 लास्ट ईयर की बात करेंगे तो यहाँ पर यूरिया से स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछा गया था, सॉइल प्रॉपर्टीज से क्वेश्चन आया था, आपके पास जो सॉइल का टेक्सचर होता है उससे क्वेश्चन बना था। एसिडिक सॉइल यहाँ पर भी आप देखेंगे तो प्रॉब्लमेटिक सॉइल से हर साल क्वेश्चन पूछा गया है एंड ह्यूमस से क्वेश्चन आया था। तो आप देखेंगे कि कुछ स्पेसिफिक ट्रेंड है। देखिए जैसे सॉइल प्रॉपर्टी है वो हर बार रिपीट हो रहा है, डेफिशिएंसी डिसऑर्डर है तो ये इसका क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाता है, प्रॉब्लमेटिक सॉइल है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिनको आपने बिल्कुल स्किप नहीं करना है। अब देख लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तो जब हम बात करते हैं सॉइल इंट्रोडक्शन एंड डिटेल्स की, तो यहाँ पर आप देखिए जो टॉपिक है आपके पास सॉइल टाइप, ओके, तो किस कौन सी सॉइल होती है, कितने उसके ऑर्डर्स होते हैं। जैसे हम बात करेंगे स्पेसिफिकली ब्लैक सॉइल की, तो ब्लैक सॉइल का कौन सा ऑर्डर होता है, उसमें कौन सी प्रॉपर्टी होती है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। रेड सॉइल में रेड कलर किसकी वजह से होता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहीं हम बात करेंगे ट्वेल्व ऑर्डर्स की, तो जो इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स हैं सारे ऑर्डर्स आपको नाम पता होने चाहिए कि सॉइल के ऑर्डर्स होते हैं, ये थोड़ा पता होना चाहिए। और स्पेसिफिकली कुछ जो मेजर सॉइल्स हैं उनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि वो किस ऑर्डर से बिलोंग करती हैं, उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। रॉक्स एंड मिनरल्स की बात करेंगे, जैसा आप हमने देखा अभी कि सेडिमेंट्री रॉक से क्वेश्चन आया था, तो इस तरह से आपको रॉक्स एंड मिनरल्स को भी फोकस में रखना है। मिनरल्स में आप स्पेसिफिकली देखेंगे तो जैसे बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि टूरमलाइन किसका मिनरल है, तो बोरोन का होता है, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए। अभी आपने देखा होगा सॉइल प्रॉपर्टीज़ के क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन भी क्या होता है, हर बार रिपीट होता है सॉइल प्रॉपर्टीज से, तो इस पे इस पे भी स्पेसिफिकली फोकस कीजिए। और आ, इसमें जो देखेंगे आप सॉइल प्रॉपर्टीज़ में फिजिकल हो गई, केमिकल हो गई, बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ हो गई, तो उनमें काफ़ी फोकस रखिएगा।
अब नेक्स्ट चलते हैं हम प्रॉब्लमेटिक सॉइल पे। आप अभी ट्रेंड के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट और most important, one of the most important topic है ये प्रॉब्लमेटिक सॉइल। तो प्रॉब्लमेटिक सॉइल कौन सी होती है, किस तरह का इनका कैटेगराइजेशन होता है, आपको तीन पैरामीटर्स अच्छे से पता होने चाहिए, ईसी, एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज और पीएच। अगर आपने इन तीनों पैरामीटर्स को स्टडी कर लिया तो आपका इस प्रॉब्लमेटिक सॉइल का क्वेश्चन कंफर्म बन जाएगा। रिक्लेमेशन मेथड, कौन सा मेथड हम यूज़ करते हैं रिक्लेमेशन के लिए, तो ये भी, इसका भी क्वेश्चन बनता है, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। कौन सी क्रॉप्स जो होती हैं वो टॉलरेंट होती है, कौन सी सेंसिटिव होती है, कौन सी सॉल्ट टॉलरेंट होती है, कौन सी सॉल्ट सेंसिटिव होती है, तो इनको भी ज़रूर फोकस में रख कर जाइएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्लांट न्यूट्रिशन से। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप कोई सा भी एग्रीकल्चर एंड अलाइड सब्जेक्ट का एग्जाम देने जाते हैं तो प्लांट न्यूट्रिशन से कंफर्म क्वेश्चन बन के आता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो रोल ऑफ न्यूट्रिएंट से कई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। डिफिशियंसी डिसऑर्डर की जब हम बात करेंगे, अभी रिसेंटली एमपीआरओ का एग्जाम हुआ था तो उसमें क्वेश्चन आया था नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी लोअर लीफ में। ओके, तो हर बार कोई ना कोई क्वेश्चन जो होते हैं वो इससे, इस टॉपिक से कंफर्म बन के आते हैं, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि लोअर लीफ में कौन-कौन से डिसऑर्डर्स जो डिफिशियंसी सिम्टम्स होते हैं वो आते हैं। N P K M G M O, तो ये आपको पता होना चाहिए, इनका लोअर लीफ में होता है, कैल्शियम बोरोन इनका अपर लीफ में होता है, तो ये आप पढ़ के जाइए। डिसऑर्डर्स की हम बात करेंगे तो कई बार पूछ लिया जाता है कि ब्लॉसम एंड रॉट किसकी वजह से होता है, जिंक की डेफिशिएंसी से खैरा डिजीज होती है, तो ये क्वेश्चंस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिन्हें आप ज़रूर ध्यान में रख के जाइएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे मैन्योर फर्टिलाइजर की। तो जैसा आपने ट्रेंड देखा कि यूरिया से काफ़ी क्वेश्चन थे, और fertiliser, type of fertiliser, state fertiliser होता है, बाइनरी क्या होता है, टर्नरी क्या होता है, तो इनको भी फोकस में रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे यूरिया से, तो ये किस टाइप का फर्टिलाइजर है, इसमें जो नाइट्रोजन कंटेंट है वो नाइट्रोजन कंटेंट कितना होता है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यूरिया का प्राइस कितना है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाते हैं आपके IBPS AFO के एग्जामिनेशन के लिए। अगर आप IBPS AFO की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारी साइट पे आपके पास ये आपके लिए प्रीवियस ईयर पेपर हैं जिन्हें आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं, अपने प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपका आपका जो नॉलेज है वो नॉलेज कहाँ पर अभी आपका लेवल किस कहाँ पर पहुँचा है और आपको कितनी और प्रिपरेशन की ज़रूरत है, किस टाइप के एग्जाम में जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे गए हैं और आपको किन टॉपिक को ज़्यादा फोकस में रखना है, तो ज़रूर इनको भी अटेम्प्ट कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching the video.